राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल NainsheShubhamOfficial में मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ, जैसा कि आप सबको पता ही है, जितिया व्रत आने वाला है। 25 सितंबर 2024 को जितिया व्रत है दोस्तों। आज की वीडियो में जानेंगे जितिया व्रत की सरल पूजा विधि। जितिया का व्रत हर साल आश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को रखा जाता है दोस्तों। जितिया व्रत को जीवित पुत्र का व्रत और जिउतिया व्रत के नाम से भी जाना जाता है। यह व्रत मुख्य रूप से बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश में ही रखा जाता है। माताएं अपनी संतान के लिए निर्जला व्रत रखती हैं और जिनकी संतान नहीं है वो संतान की कामना के लिए यह व्रत रखती हैं और भगवान जीमूत वाहन की विधि विधान के साथ पूजा करती हैं। मान्यता है कि जो भी माताएं इस दिन पूरे विधि विधान से व्रत और पूजा करती हैं उनकी संतान को लंबी उम्र का आशीर्वाद मिलता है। इसके अलावा निसंतान माताओं को जल्द ही संतान की प्राप्ति होती है। आइए दोस्तों, अब जानते हैं जितिया व्रत की सरल पूजा विधि। जितिया व्रत के दिन सुबह उठकर स्नान आदि कार्य करने के बाद सूर्यदेव की पूजा करें। इसके बाद घर के मंदिर में एक चौकी रखें, उस पर लाल रंग का कपड़ा बिछाएं। उसके बाद कपड़े के ऊपर थाली रखें। थाली में सूर्य नारायण की मूर्ति को स्थापित करें और उन्हें दूध से स्नान कराएं। भगवान को दीपक और धूप बत्ती अर्पित करें। उसके बाद भोग लगाकर आरती करें। इसके बाद मिट्टी या गाय के गोबर से सियार व चील की मूर्ति बनाएं। कुसा से बनी जीमूत वाहन की प्रतिमा की पूजा करें। उन्हें धूप, दीप, फूल और चावल अर्पित करें और इसके बाद जितिया व्रत की कथा सुनें। कथा सुनने के बाद आपको आरती करनी चाहिए। आरती करने के बाद आप दान दक्षिणा कर सकते हैं। सुबह मुहूर्त के अनुसार अपने व्रत का पारण करें। दोस्तों, आज की ये वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। अगर आपको आज की जानकारी पसंद आई हो तो जाने से पहले मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। एंड कमेंट बॉक्स में मुझे राधे राधे जरूर लिखिएगा। राधे राधे एवरीवन।